नमस्कार, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, जय हिंद। जैसा कि आप सभी को ज्ञात है, सब इंस्पेक्टर की भर्ती परीक्षा स्टार्ट हो चुकी है। आपने फॉर्म भरने की तारीख भी तय हो चुकी है, नोटिफिकेशन आउट हो गया है। टोटल आपके पास 341 पोस्ट आने हैं। तो इस 341 पोस्ट को पाने के लिए आपको सामान्य मानसिक योग्यता, REASONING वाला जो पार्ट है एप्टीट्यूड के अंतर्गत, उसके आपको प्रीलिम्स में 10 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आपको एक आइडिया लेने के लिए मोटा मोटी कि आपका पेपर पिछले बार कैसा आया था, मैं किस अप्रोच से पढ़ूं, मेरी तैयारी कितनी मॉडरेट लेवल की होनी चाहिए, तो ये सब जानने के लिए हम पिछला प्रश्न पत्र देखते हैं। तो यहाँ पे मेरे सामने 2023 में जो एसआई का प्रीलिम्स का पेपर हुआ था वह प्रश्न पत्र यहाँ पे आपको दिख रहा है। तो 10 क्वेश्चन पूछे गए थे, दसों प्रश्नों को हम लोग निचोड़ के देखेंगे कि आपको इन 10 प्रश्नों को किस प्रकार से बनाना है। ठीक, पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा है, पैटर्न को पूरा करने वाली सबसे उपयुक्त आकृति को पहचानें। यहाँ पे आपको सिंपल सा क्वेश्चन दिख रहा है। यहाँ पे आप फिगर को देखेंगे ध्यान से, तो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, रेक्टेंगल। यहाँ पे क्या है आपके पास, रेक्टेंगल। यहाँ पे आपको काजू कतली दिख रहा है, यहाँ पे भी आपको क्या दिख रहा है, काजू कतली दिख रहा है। यहाँ पे आपको काजू कतली दिख रहा है, इधर भी आपको क्या देखने को मिलेगा, काजू कतली देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको सर्कल दिख रहा है, यहाँ पे भी सर्कल है, यहाँ पे ट्रायंगल है, तो यहाँ पे भी ट्रायंगल है, यहाँ पे ट्रायंगल है, तो यहाँ पे भी आपको क्या दिखेगा, ट्रायंगल देखने को मिलेगा। यहाँ पे सर्कल, यहाँ पे सर्कल, रेक्टेंगल तो रेक्टेंगल। अब इसको डार्क करना है मुझे, डार्क कहाँ पे करूँगा मैं, यहाँ पे डार्क है, फिर रैंडमली एक अल्टरनेट डार्क चल रहा है, यहाँ पे डार्क है तो आपका डार्क कहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा। तो कौन सा आकृति आपको जो मैं बनाया उसके हिसाब से दिख रहा है, पहले ये ऑप्शन दिख रहा है, है ना। ये आपका सामान्य मानसिक योग्यता है, मतलब कि आपको अपने माइंड पावर का यूज करके इस क्वेश्चन को बनाना था, है ना। अगला क्वेश्चन, दूसरा प्रश्न आपका क्या कहता है, बड़ा ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे फाइंड मिसिंग नंबर वाला क्वेश्चन है, इसमें आपको क्वेश्चन बोला जा रहा है ग्यारह उनचालीस नवासी वन सिक्सटी सेवन। अगला पद आपका क्या होगा, है ना, कौन से पैटर्न में यह आगे बढ़ रहा है, इसको आपको ध्यान से देखना है। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूं, पहला क्या लिखा हुआ है, ग्यारह उनचालीस नवासी वन सिक्सटी सेवन और यहाँ पे क्या है, क्वेश्चन मार्क। तो ध्यान से देखिएगा, ये दोनों के बीच का अंतर कितना दिख रहा है आपको, आठ दो, कितने का अंतर है, 28 का। ये दोनों के बीच आपको कितने का अंतर दिख रहा है, जीरो पाँच, पचास का अंतर दिख गया आपको। ये दोनों के मध्य कितने का अंतर दिख रहा है आपको, आठ और ये सात, सेवेंटी एट का डिफरेंस दिख गया। अब हम लोग थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, इस लेयर को मैं थोड़ा सा और आगे बढ़ाता हूं। ये जो 28 है और ये जो 50 है, दोनों के मध्य कितने का अंतर है आपके पास, 22 का अंतर है। ये जो आपका 78 है और ये जो 50 है, इसके मध्य कितने का अंतर है आपका, 28 का अंतर है।
अगर आपको पै-, पैटर्न पकड़ में आ रहा है तो आप पैटर्न पकड़ सकते हैं। कैसे पकड़ेंगे? ये 28 और 22 क्या होता है? 50, तो यहाँ 50 हो गया। ये 50 और ये 28 कितना होता है? 78। अब यहाँ पे अगला पद क्या होना चाहिए कि आपका अ-, अगला डिफरेंस आपका क्या होना चाहिए कि आपका बन जाए यह पैटर्न। तो यहाँ पे 22 है, 6 का अंतर 28 हो गया, मतलब यहाँ पे 6 और जोड़ूंगा तो कितना हो जाएगा आपका 34। अब आप क्या करेंगे, ये जो आपका 78 दिख रहा है और क्या देखने को मिल रहा है आपको 34 देखने को मिल रहा है, दोनों को ऐड करो, 8 4 12 का 2 हासिल आई 1, 7 4 कितना हो जाएगा 11। अब 167 और 112 को जोड़िए 972, क्या देखने को मिल गया आपको 279। कौन सा ऑप्शन दिख रहा है आपको? ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है 279। ये पैटर्न आप लेयर बनाते जाओ, आपका पकड़ में आना ही आना है। 100 में से 90 क्वेश्चन जो आपके फाइंड मिसिंग नंबर वाले होते हैं, लेयर पैटर्न बनाते जाओ, क्वेश्चन बनाते जाओ, है ना, आपका 100% क्वेश्चन क्या बनेगा, सत सही बनेगा। अब अगला क्वेश्चन देखो, बच्चों वाला क्वेश्चन दिया है आपको। यहाँ पे बोला जा रहा है निम्नलिखित आकृति, है ना, क्वेश्चन क्या बोल रहा है आपको, निम्नलिखित आकृति में कौन सा अक्षर प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आएगा, कौन सा अक्षर आपके प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर आएगा। अगर आपको वर्णमाला परीक्षण अल्फाबेट टेस्ट के अंतर्गत जो भी आपका रैंकिंग होता है उसे आप जान लेते हैं। जैसे कि मैं बोलता हूं ये ए है, ये बी है, ये वाई है, ये जेड है। लेफ्ट से बात करूंगा तो ये पहला है, ये दूसरा है, इसी प्रकार से चलता रहता है। टोटल 26 लेटर है, है ना। यहाँ पे आप देखिएगा 6 4 10 और ये 14। अल्फाबेट में अगर मैं यहाँ से गिनते जाऊंगा तो 14 नंबर में क्या दिखेगा आपको, एन देखने को मिलेगा। 4 1 5 7 कितना होता है आपके पास, तेरह, क्या होता है आपके पास 12, 7 6 1 8, 8 और 4 12, 12 नंबर में आऊंगा तो एल देखने को मिलेगा। 10 6 16 5 कितना होता है 21, 21वें नंबर में क्या देखने को मिलेगा, यू देखने को मिलेगा। अब ये इसको जोड़ो, 14 2 16 1 17, लेफ्ट से 17वें नंबर में क्या आता है, क्यू आता है, मतलब आपका डायरेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी क्यू हो जाएगा। ये किस प्रकार से याद करते हैं, इसका ट्रिक क्या है, तो इसको आपको क्लास में या फिर हमारे यूट्यूब चैनल में अपलोडेड है, वहां सर्च मार के आप देख सकते हैं, है ना। अगला क्वेश्चन ऑर्डर एंड रैंकिंग का क्वेश्चन है। क्वेश्चन में कहता है आपको 60 छात्रों की कक्षा में लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या का दुगना है, है ना। मतलब कि मैं बोलता हूं अगर गर्ल्स क्या बोल रहा है, लड़कियों की संख्या, माना कि लड़कियों की संख्या जी है, बॉयज की संख्या बी है, दोगुनी लड़की हो गई है। अब क्वेश्चन में बोल रहा है लक्ष्मी शीर्ष से सत्ताईसवें स्थान पर है। यदि लक्ष्मी से नौ लड़के आगे हैं तो उसके रैंक के बाद कितनी लड़कियां होंगी? सबसे पहले तो मैं निकाल लेता हूं टोटल कितने लड़के कितने लड़कियां। बॉयज और गर्ल्स मिला के साठ हैं। गर्ल्स की संख्या मैं निकालता हूं, बी का वैल्यू बी ही रहने दो, जी की जगह आप टू बी रख दो, इक्वल टू साठ। थ्री बी इक्वल टू कितना हो जाएगा आपके पास साठ। बी का वैल्यू कितना आ गया ट्वेंटी। अगर बीस लड़के हैं तो लड़कियां कितनी होंगी, उसका दुगना, कितनी लड़कियां हो जाएंगी चालीस। इतना चीज मुझे समझ आ गया। अब क्वेश्चन में आपको क्या बोल रहा है, लक्ष्मी नाम की जो लड़की है शीर्ष से सत्ताईसवें नंबर पे है। अब जब कभी भी आप ऑर्डर रैंकिंग पढ़ेंगे, शीर्ष से बोलेगा मतलब आपको लेफ्ट से लेना है, ऊपर से लेना है, शीर्ष से सत्ताईसवें नंबर पर कौन है आपकी, लक्ष्मी है। मतलब इसको क्या मैं लेफ्ट से सत्ताईस में लक्ष्मी को रख सकता हूं? बिल्कुल। यदि लक्ष्मी के आगे नौ लड़के हैं, लक्ष्मी के आगे कितने लड़के हैं, नौ लड़के हैं, तो लड़कियां कितनी होंगी, सत्रह लड़कियां होंगी। नौ लड़के और सत्रह लड़कियां, गर्ल्स कितनी हो जाएंगी, सत्रह। और लक्ष्मी को मिला के अगर मैं बात करूंगा टोटल गर्ल्स कितना हो जाएगा, ऊपर से सत्ताईस में तो सत्रह ये और ये एक, मतलब अठारह गर्ल्स हो गई आपकी ऊपर। अब क्वेश्चन में बोल रहा है तो उसके रैंक के बाद कितनी लड़की होंगी, मतलब इसके नीचे कितनी लड़की बैठे हैं। टोटल चालीस लड़की, चालीस में से मैं अठारह घटाऊंगा कितना आ जाएगा भैया, बाईस आ जाएगा। मतलब कि लक्ष्मी के नीचे बाईस लड़की, लक्ष्मी के ऊपर सत्रह लड़की, सत्रह ऊपर की लड़कियां, लक्ष्मी का जो अठारह और ये बाईस, टोटल कितनी लड़की, चालीस लड़की। सिंपल सा क्वेश्चन है, बस आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, पैटर्न को समझिए और बनाइए, है ना। और एकाएक ये ऐसे प्रश्न आपसे नहीं बनेंगे, आपको प्रैक्टिस पे प्रैक्टिस करना ही होगा। अब ऐसा है कि परीक्षा में भी इंटरव्यू है, मेंस है, तो आपको थोड़े बहुत तैयारी से रुकना नहीं है। आपको जब तक सिलेक्शन नहीं हो जाता, सिलेक्शन के लिए आपको क्या पढ़ना है, केवल प्री निकालोगे, मेंस नहीं निकालोगे तो आपका सिलेक्शन होगा क्या, नहीं होगा। आपको प्री भी निकालना है, मेंस भी निकालना है, इंटरव्यू भी क्रैक करना है, तब जाके आपको एक ठोक पोस्ट मिलेगा। इसलिए मैं कहता हूं कि आप प्री भी छोड़ो, आप सीधा प्री मेंस सब की तैयारी एक साथ करो, क्योंकि जो आपका पैटर्न है सिलेबस का बिल्कुल लगभग सेम है। अगला क्वेश्चन, पैटर्न को पूरा करना है, है ना, करिए पूरा, क्या हो जाएगा आपके पास। पैटर्न को मैं पूरा करता हूं। ये जो इमेज आपको नजर आ रहा है इसको मैं पूरी करने क्या करता हूँ, कोशिश करता हूँ। सबसे पहले तो आपका ये गोला बनेगा, ध्यान से देखिए बना आपका। उसके बाद आपका इस प्रकार से कुछ बनेगा, है ना, किस प्रकार से बनेगा, इस प्रकार से। यहाँ ऐसा लाइन बन जाएगा आपके पास, यहाँ आपका इस, इस प्रकार से लाइन बन जाएगा। अब देखिए कौन सा फिगर आपको इस प्रकार से दिख रहा है, पूरा आपका होगा क्या, पूरा आपका नहीं जाएगा, है ना। थोड़ा सा इसको मैं, मोटा पेज है तो मेरा पूरा नहीं बन पाया, फिर से देखिएगा, है ना। मैं फिर से यहाँ पे आकृति बना रहा हूँ आप सभी के समक्ष। ये आपके पास क्या है, आकृति है। ये गोला आपका बनना ही बनना है, ये आपका यहाँ तक जाएगा, ये आपका यहाँ तक जाएगा, ये वाला पार्ट खाली रहेगा। ये आपका किस प्रकार से होगा, इस प्रकार से आपका आगे बढ़ेगा, है ना। ये आपका इस प्रकार से आगे बढ़ेगा। कौन सा आपको दिख रहा है इस प्रकार की आकृति, मेरे एक तो सी वाला दिख रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा आपका, बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। ठीक, अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है। क्वेश्चन में बोलता है यदि मंकी को मैं इस प्रकार से लिखता हूं तो टाइगर को कैसे लिखूंगा, है ना। मंकी, मंकी मतलब बंदर, बंदर को कैसे लिखोगे, monkey, M O N K E Y. सबसे पहला काम जो भी आपको गिवन है उसका तो आप लेफ्ट साइड से रैंकिंग लिख दो। लेफ्ट से रैंकिंग क्या होगा, इधर से देखोगे तो तेरह, ये हो जाएगा पंद्रह, ये हो जाएगा चौदह, ये हो जाएगा ग्यारह, ये हो जाएगा पाँच, ये हो जाएगा पच्चीस। अब इसको मैं किस प्रकार से कोडिंग कर रहा हूं, इसको मैं कोडिंग कर रहा हूं X C H J J G. अब इसको भी नंबरिंग लिख लो भाई, चौबीस, तीन, आठ, दस, दस और ये सात। अब आप ध्यान से देखिएगा, बड़े ही ध्यान से देखिएगा तो आपको दिखेगा चौबीस में से एक घट, पच्चीस में से एक गया चौबीस, पाँच में से दो गया तीन, ग्यारह में से आपका चार घटाओ, ग्यारह में से आप तीन घटाओगे कितना बचेगा आपके पास आठ, चौदह में से दस घटाओगे कितना बचेगा आपके पास, चौदह में से चार गया दस, पंद्रह में से पाँच गया दस, तेरह में से छह गया आपके पास सात। मतलब आपका कैसे हो रहा है, minus one, minus two, minus three, minus four, minus four, minus six, ऐसा आपका पैटर्न चल रहा है। अब यहाँ पे लिखा हुआ है टाइगर, ये क्या लिखा हुआ है आपके पास, टाइगर लिखा है। बीस, नौ, सात, पाँच और अट्ठारह। माइनस वन करोगे क्या मिलेगा सत्रह, माइनस टू करोगे कितना मिलेगा तीन, माइनस थ्री करोगे तो फोर, माइनस फोर करोगे तो फाइव, माइनस फाइव करोगे तो कितना मिल जाएगा फिफ्टीन। एक घटाया, दो घटाया, तीन घटाया, चार घटाया, पाँच घटाया। अब आपको क्या करना है, क्यू सत्रह का क्या होता है क्यू, तीन का क्या होता है सी, इसका डी, इसका ई, इसका ओ। कौन सा ऑप्शन दिख रहा है, Q C D E O, option number D दिख रहा है। खत्म बात। कितना आसानी से बनाया अपन। अगर मैं ऑप्शन में लेके जाता तो मैं कितना बनाना भी नहीं पड़ता, मुझे आपको समझाना है करके इतना कुछ मैं बना रहा हूँ।
अब यहाँ पे बोला जा रहा है क्वेश्चन में, वह आकृति याद कीजिए जो निम्नलिखित आकृति उसके भाग में छिपी हुई है, है ना। तो चलिए खोजबीन करते हैं। ऐसा वाला मेरे को क्या चाहिए, आकृति चाहिए। तो इसमें दिख रहा है क्या आपको? खोजोगे दिख जाएगा। कैसे दिख रहा है आपको? ये वाला दिख रहा है, दिखा। इसमें दिखेगा क्या? नहीं। इसमें दिख रहा है क्या? बिल्कुल दिख रहा है। अब दोनों में दिख जा रहा है, अब बड़ा तकलीफ। इसमें सीधा वाला है, इसमें उल्टा वाला है, इसमें सीधा वाला है, तो दोनों में आप तुलनात्मक अध्ययन करोगे तो ये वाला ज़्यादा आसपास लगेगा। तो ऑप्शन नंबर सी को आप लेंगे। आपके मॉडल आंसर में भी इसको लिया गया है, लेकिन इस आकृति में अगर उल्टा करके रखूंगा तो इसमें फिट होगा, ये भी मेरे हिसाब से सही है, है ना। विवादित क्वेश्चन है वो, एग्जाम का मॉडल आंसर में सी लिया है, मैं भी सी ले लिया। चलिए ब्लड रिलेशन, खूनी संबंध का क्वेश्चन दिख गया भैया। क्वेश्चन बोल रहा है ए बी की बहन है, ए जो है किसकी बहन है, बी की बहन है, मतलब ए क्या होगा निगेटिव, बी क्या होगा पता नहीं। सी बी की माता है, बी की माता बोलो या फिर सी की ए की माता बोलो, कौन है, सी है। डी सी का पिता है, डी जो है किसका पिता है, सी का पिता है। ई डी की माता है, ई जो है किसकी माता है, डी की माता है। तो ए का डी से किस प्रकार से संबंध है, ये आपको ए कहाँ पे है उसको खोज लो, ये आपके पास ए है, ये आपके पास डी है, मतलब कि बेटी के माँ का पिता, बेटी के माँ का पिता मतलब ये इसको क्या बोलेगी, नाना बोलेगी, ये इसको क्या बोलेगा, अपने नाती पोती जो बोलना चाहे। तो ऑप्शन नंबर डी में क्या दिख रहा है आपको, पोती दिख रहा है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, पोती करेक्ट हो जाएगा, है ना। चलिए अंतिम दो क्वेश्चन बाकी है, आराम से देखिएगा। यहाँ पे बोला जा रहा है निम्नलिखित में से कौन सा वैज्ञानिक टेनिस प्रशंसक क्रिकेट खिलाड़ी एवं छात्र के बीच संबंध स्थापित करता है। ए वाला ही होगा, क्यों? क्योंकि जो टेनिस टेनिस प्रशंसक है वो क्रिकेट खिलाड़ी भी हो सकता है, और जो स्टूडेंट है वो टेनिस प्रशंसक भी हो सकता है और क्रिकेट खिलाड़ी भी हो सकता है। तो ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। अंतिम क्वेश्चन, अंतिम क्वेश्चन में बोला जा रहा है five plus three into eight minus twelve upon four equal to three. कौन सा चिन्ह बदलूंगा तो ये वाला समीकरण मेरा क्या होगा, सही होगा। तो यहाँ पे आप चेक करेंगे इसमें आपका नहीं होने वाला। सेकंड ऑप्शन को आप देखिएगा, माइनस को मेरे क्या करना है, डिवाइड वाला, और डिवाइड वाले को माइनस करना है। Five plus three into eight, minus को डिवाइड करना है और डिवाइड को क्या करना है आपको, माइनस करना है, ठीक। इक्वल टू आपका क्या मिलना चाहिए, थ्री मिलना चाहिए। चार दूनी चार तिया, तीन से तीन गया, पाँच धन दो माइनस फोर, सात में से चार घटाऊंगा कितना मिलेगा, तीन, तीन बराबर तीन। तो option number B is your correct answer. Clear बात? तो आज की क्लास में हमने क्या देखा है, तो REASONING के जो भी क्वेश्चन आपको पिछले प्रश्न पत्र में पूछा गया था उन प्रश्न पत्रों को हमने चर्चा किया।
अब ये तो REASONING के प्रश्न पत्र हो गए। इसी प्रकार से आपको हिंदी का, छत्तीसगढ़ का, कंप्यूटर का और जो जीएस वाला पार्ट है, सभी प्रश्न पत्र आपको पिछला प्रश्न पत्र करा दिया गया है। आप sadhya PSC ACADEMY के प्लेलिस्ट में जाएंगे तो आपको तमाम एसआई से संबंधित वीडियो देखने को मिलेंगे। अगर आपको हमारा कोर्स ज्वाइन करना है तो दिवाली का बहुत ही खास ऑफर आ चुका है। तो यह क्या ऑफर है, कितना कम होगा, कितना डिस्काउंट दिया जाएगा, क्या हो रहा है इस दिवाली में, तो उसके लिए आपको हमारे संस्था के नंबर पर संपर्क करना है और आपकी तैयारी को मजबूत करना है। बिल्कुल एसआई का बैच अभी ज्वाइन कर लीजिए, आपको सफलता की गारंटी sadhya की टीम देगी, है ना। समय समय पर question पेपर, test series, PYQ जो भी हमसे हो सकता है आपको वर्दी दिलाने में, तो हम लोग भी जिद में आ चुके हैं आपको वर्दी दिलाने के लिए। आप भी जुनून स्तर पर तन्मयता के साथ, जिद के साथ वर्दी पाने के लिए उतारू हो जाइए और तैयारी में लग जाइए। मिलते हैं इसी प्रकार के नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।